ऐसी कोई भी महिला नहीं होगी जिसको कभी ना कभी White discharge की प्रॉब्लम नहीं हुई हो, चाहे वो उनका प्यूबर्टी का समय हो या फिर मेनोपॉज का समय हो। प्रत्येक महिला को हमेशा हर महीने कुछ ऐसे Discharge होते हैं जो कि कई बार नॉर्मल होते हैं और कई बार एबनॉर्मल होते हैं। एबनॉर्मल होने की वजह से बहुत सारी महिलाओं को काफ़ी अनईजी फील होता है, इतना डिस्कम्फर्ट लगता है, गीलेपन के वजह से कई बार वो अपने कामों में फोकस नहीं कर पाती हैं। तो आज की इस video में मैं आपको Leukorrhea यानी कि White discharge के बारे में कुछ ऐसी बातें बताऊंगी कि ये किन-किन कारणों की वजह से होता है और अगर आपको कारण समझ में आ गया है तो आप ऐसी कौन सी चीज़ें करेंगे जिसकी वजह से ये आपकी जो प्रॉब्लम है ये जल्दी से जल्दी सॉल्व हो सकती है। तो ये video काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे स्वागत है। अगर आपने मेरे चैनल को पहली बार देखा है तो रिक्वेस्ट यही करूंगी कि चैनल पे कंटेंट देखिए। कंटेंट अगर आपको अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब का एक बटन दबाने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है, वीडियोस बनाने की इच्छा करती है। बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो जैसा मैंने आपको बताया कि महिलाओं को ये डिस्चार्जेस नॉर्मल होते हैं, क्योंकि जो आपकी प्राइवेट पार्ट का जो एरिया होता है वहाँ की एक पीएच जो होती है वो आपके Discharge से बैलेंस में रहती है। क्योंकि अगर ये हेल्दी Discharge है तो वहाँ के पीएच को भी मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, ताकि जो बाहरी इन्फेक्शन है वो आपके प्राइवेट पार्ट तक नहीं पहुँच पाए। लेकिन कई बार डिस्चार्जेस इस तरह के होते हैं, ज़्यादा हद से ज़्यादा आपको लगने लगते हैं, उनकी क्वांटिटी अगर आपको अलग लग रही है या फिर उनकी कलर में आपको डिफरेंस लग रहा है, कलर अगर आपको येलो लग रहा है, ग्रीन लग रहा है, ग्रे लग रहा है, या फिर कुछ भी अगर आपको ब्लड के टिंचेस दिखाई देते हैं तो आपको अपनी गायनी से कंसल्ट करना नहीं भूलना है, क्योंकि ये जो डिस्चार्जेस होते हैं वो नॉर्मल नहीं होते हैं। लेकिन वहीं पर अगर मैं हेल्दी Discharge की बात करूं तो महिला के शरीर में जब भी जो उनका मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है उस ड्यूरेशन में कभी भी उनको Discharge हो सकता है। लेकिन जब उनका ओवुलेशन का टाइम चलता है, जब उनके शरीर से अंडा रिलीज होता है, उस वक्त जो Discharge होती है जिसमें किसी भी तरह की फाउल स्मेल नहीं होती है, बिल्कुल क्लियर एकदम सा चिपचिपा सा पदार्थ अगर आपको रिलीज हुआ सा लगता है तो वो Discharge हेल्दी Discharge है। लेकिन उसके अदर देन जैसे मैंने आपको बताया कि अगर इसकी कंसिस्टेंसी भी आपको अलग लगती है, इसके कलर में या फिर इसके स्मेल में आपको अगर चेंजेस लगते हैं, एबनॉर्मल Discharge लगता है, तो उस टाइम पे आपको अपनी गायनी से मिलने की ज़रूरत है। वहीं पर अगर मैं बात करूं कि ये किन किन कारणों की वजह से होता है तो हर एक महिलाओं की अलग-अलग प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार कुछ ऐसे इन्फेक्शन होते हैं जो कि आपके प्राइवेट पार्ट के थ्रू आ जाते हैं, जिसे हम लोग यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन बोलते हैं। वो एक बहुत बड़ा कारण होता है कि आपको इस तरह के Discharge देखने के लिए मिलते हैं। वहीं पर बात कर लेते हैं इसके कारण की, तो pregnancy एक बहुत बड़ा कारण देखा जाता है, क्योंकि जैसे ही अगर आप pregnancy कंसीव करते हैं आपके प्राइवेट पार्ट के थ्रू कुछ ऐसे डिस्चार्जेस होते हैं और वो डिस्चार्जेस होते हैं आपके हार्मोन के तेज़ी से बदलाव के कारण। क्योंकि जैसे जैसे आपने pregnancy कंसीव की है, आपकी pregnancy जैसे जैसे आगे बढ़ती है, आपके हार्मोन में काफ़ी तेज़ी से बदलाव होता है।
आपके शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा तेज़ी से बढ़ रही होती है, उसके कारण भी आपको White Discharge देखने के लिए मिलता है, जो कि एक हेल्दी Discharge है। सेकंड, अगर इसके कारण की बात की जाए तो अगर आपको प्रॉपर अगर आप वजाइनल hygiene नहीं रखते हैं, प्रॉपर तरीके से उसकी साफ़ सफाई नहीं करते हैं, तो इन्फेक्शन लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और इन्फेक्शन के भी वजह से ये डिस्चार्जेस देखने के लिए मिलते हैं। वहीं पर अगर मैं तीसरे कारण की बात करूं तो बहुत बार ऐसा होता है कि जिन लेडीज़ को आफ्टर रिलेशन काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस होता है, इचीनेस महसूस होता है, तो कई बार उसका कारण कॉन्डम्स भी होते हैं, क्योंकि कॉन्डम्स में कुछ ऐसे रबर होते हैं जिसे हम लोग लेटेक्स बोलते हैं, उन लेटेक्स से भी काफ़ी ज़्यादा महिलाओं को एलर्जी होती है। तो कई बार एलर्जी भी इसका कारण बनती है। अगर महिलाओं को किसी चीज़ से एलर्जी है, कई बार वो क्या करती हैं कि कुछ ऐसे परफ्यूम इस्तेमाल कर लेती हैं या फिर कुछ ऐसे खुशबूदार साबुन इस्तेमाल करती हैं जिसके वजह से भी एलर्जी होके आपको ये डिस्चार्जेस ज़्यादा नज़र आ सकते हैं। तो ये सारे तो इसके कारण हैं, लेकिन इसके उपाय की अगर मैं बात करूं तो उपाय के तौर पे आपको क्या करना चाहिए कि आपको बैलेंस डाइट को ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। जो भी चीज़ें आप खा रहे हैं उसका असर आपके पूरे शरीर में होता है, चाहे वो आपके प्राइवेट पार्ट का एरिया ही क्यों ना हो। तो आपको अपने खाने में बिल्कुल बैलेंस डाइट रखना है, प्रॉपर तरीके से हरे पत्तेदार सब्जियां खानी है, फ्रूट्स खाने हैं और ख़ास करके आपको दही का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि दही में होते हैं कुछ अच्छे बैक्टीरियाज जो प्रोबायोटिक्स होती हैं, वो आपकी वजाइनल हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि वहाँ की जो पीएच होती है उसको मेंटेन करने के लिए भी ये हेल्पफुल होता है। वहीं पर अगर मैं बात करूं कि आपको स्पेशली Leukoria के लिए क्या करना चाहिए, तो आपको अजवाइन का पानी और साथ ही साथ मेथी दाना का जो पानी होता है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अजवाइन का पानी आपको कैसे पीना है, तो अजवाइन का पानी आप कभी भी जो भी आप टी पीते हैं, टी को रिप्लेस कर दीजिए अजवाइन के पानी से, तो अजवाइन का पानी आपके लिए बेनिफिशियल होता है, क्योंकि जो इंटरनल जो टॉक्सिन्स होते हैं उसको फ्लश आउट करने के लिए अजवाइन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आप पानी को बॉयल जब भी कर रहे होते हैं तो एक चम्मच अगर अजवाइन का आप उसमें डाल के उसके बाद जो पूरा अर्क होता है उस पानी में आ जाएगा और उसी पानी को आपको सिप सिप करके पीना है, उससे भी आपकी इस प्रॉब्लम में काफ़ी ज़्यादा छुटकारा मिलती है। दूसरा बहुत बड़ा उपाय ये देखा जाता है कि अगर आप मेथी दाने को रात भर अगर सोख करके छोड़ देते हैं, सुबह में आप मेथी दाना को चबा के आप उसे खा सकते हैं, या कई बार उसका पानी भी अगर पीते हैं तो उससे भी आपकी ये प्रॉब्लम बहुत हद तक दूर होती हुई सी आपको नज़र आएगी। और स्पेशली अगर मैं फ्रूट की बात करूं तो बनाना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, तो बनाना को भी अपने डाइट में ज़रूर शामिल करिए, तो आपको ये Leukoria की, ये जो White Discharge की प्रॉब्लम बहुत हद तक कम होती हुई सी लगेगी। वहीं पर अगर आपको इन्फेक्शन के आपके लेवल ज़्यादा हैं तो ऐसे केस में आपको गायनी से मिलने की ज़रूरत है। गायनी आपको कुछ ऐसे टैबलेट्स देंगी, एंटीबायोटिक्स देंगी, साथ ही साथ आपको वजाइनल टैबलेट्स भी देती हैं। तो ये वजाइनल टैबलेट्स कैसे इस्तेमाल करना है, इसकी क्या डोजेज होनी चाहिए, किस तरह से ये क्योर करती है, उसके लिए सेपरेटली मैंने एक video बनाया था जो कि मैंने अपने दूसरे channel twins my world care पे अपलोड किया हुआ है। ऐसे मैं इसकी लिंक आपको एंड स्क्रीन पे दे दूंगी, तो एंड स्क्रीन को क्लिक करके ज़रूर देख लीजिएगा कि ये वजाइनल टैबलेट्स का इस्तेमाल आपको कैसे करना है, कैसे इंसर्ट करना है, ये कब डिसॉल्व हो जाती है, सारी जानकारियाँ आपको इस video में मिलेंगी। Thank you so much for watching twins my world.